तो नमस्कार दोस्तों, वापस आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। अभी हम देखने वाले डीबी वर्सेस यानी दिल्ली बुल्स वर्सेस सीबी यानी चेन्नई ब्रेव के बीच जो अबू धाबी टी टेन की मैच है, उसकी ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स देखेंगे, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है, फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं एक बार हाईलाइट करके दिखा देता हूँ आपको वो जो मैच है उसको। तो ये वो मैच है दोस्तों DB VS CB के बीच। इस पर हमें क्लिक कर लेनी है। अगर आपने यहाँ पर अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी है, लेकिन मैं ऑलरेडी टेन टीम्स यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसको मैं एक एक करके एडिट करके आपको दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना है किसको नहीं लेना है, और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों my team पर चलते हैं, पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मोहम्मद शहजाद को मैंने फर्स्ट टीम में ले लिया है। ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, हालांकि पिछले मैच में एक ही चौका लगा के आउट हो गए थे, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त है और टी टेन के हिसाब से काफ़ी खतरनाक बल्लेबाज है और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो ज़रूर हम इनको इनके साथ जाएंगे। अगली टीम में ज़रूर चेंज करने की कोशिश करेंगे। चलते हैं बैटिंग पर। बैटिंग में मैंने यहाँ पे चार बल्लेबाजों को लिया है, रोनी रॉसो को लिया है, हालांकि प्रदर्शन ठीक ठाक रहा है। उसके बाद इयन मॉर्गन को लिया है, इनका भी प्रदर्शन अच्छा रहा है। और ए परेरा ने तो पिछले मैच में मेरे ख्याल से फिफ्टी भी लगाई थी, तो ये भी काफ़ी फॉर्म में है और अच्छे खासे टॉप टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, तो ये जल्दी बैटिंग मिलती है इनको, तो ज़रूर हम इनको साथ जा सकते हैं। वही अगर रुदरफोर्ड की बात करें तो ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी बैटिंग करते हैं और पिछले मैच में तो उनको उन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग की थी, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। चलती है ऑलराउंडर पर चलते हैं तो ऑलराउंडर्स में ऑफकोर्स रवि बोपारा ने अपनी टीम के लिए काफ़ी देर तक लड़ाई की और जिताने की पूरी कोशिश की और अच्छी खासी स्ट्राइक रेट से फिफ्टी भी की, लेकिन वो आखिर में नाकाम ज़रूर है, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग करके और, और not out मेरे ख्याल से आउट हुए थे। और एक लास्ट ओवर उनको दिया था दसवां ओवर डालने के लिए, उसमें भी उन्होंने सिर्फ और सिर्फ आठ नौ ही रन दिए थे, यानी काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में दोस्तों, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। वही डेन डेन ब्रावो को भी हम नहीं छोड़ सकते, ये भी काफ़ी बढ़िया है, डेथ ओवर में स्लोअर बॉल डाल के काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर लेते हैं। वही अगर बात करते हैं शेफर्ड को भी मैंने इस टीम में ले लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। चलिए ऑलराउंडर ऑलराउंडर के बाद आप गेंदबाजी पर आते तो मुनाफ पटेल ने पिछले मैच में दो ओवर में मेरे ख्याल से बीस रन दिए थे और एक विकेट इनको भी मिला था, तो इनको भी हम ज़रूर रखेंगे। भारतीय मुनाफ पटेल है। आदिल रशीद ऑफकोर्स पिछले मैच में उनको बाउंड्री मारना काफ़ी मुश्किल पहुंचा जा रहा था, बाउंड्री ही नहीं लगी मेरे ख्याल से उनको, और शायद एक या दो या फिर कितने उनको विकेट्स भी मिले थे। तो ये विकेट्स के तो पॉइंट देंगे ही, साथ ही साथ इकोनॉमी के भी एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, तीसरी जो आखिरी है एफ हक को मैंने इस टीम में शामिल किया, ये भी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेटें इनको भी मिल रही है। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे, देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन को किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया, जैसे कि आप देख पा रहे हैं रवि बोपारा को। जी हाँ दोस्तों, ऑलराउंडर है, मुझे लगता है अगली मैच में इनको दो ओवर का कोटा पूरा कराने में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। और साथ ही साथ बैटिंग में भी ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं, तो वहाँ पे भी काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन, ज़रूर आप रवि बोपारा को बना सकते हैं। वही अगर वाइस कैप्टन रुदरफोर्ड को बनाते हैं तो ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और काफ़ी कम लोगों का इन पर ध्यान गया है। एज अ वाइस कैप्टन या फिर कैप्टन ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। टीम प्रीव्यू एक बार करा देता हूँ, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मेरे पास एम शहजाद एम शहजाद है। उसके बाद बल्लेबाजी में मेरे पास चार बल्लेबाज है और जिसमें Eoin Morgan, Ronnie Rossouw, A Pereira और रुदरफोर्ड। तो इस तरह से चारों के चारों बेस्ट बेस्ट बैट्समैन है दोस्तों और अच्छे खासे फॉर्म में बैटिंग कर रहे हैं। उसके बाद मेरे पास तीन जो ऑलराउंडर है वो भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। रवि बोपारा को लिया है, ड्वेन ब्रावो को लिया है, आर शेफर्ड को भी लिया है। तो ये भी तीनों अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं और बॉलिंग भी कर सकते हैं। ऑलराउंडर होने की वजह से डबल ऑप्शन देते हैं बैटिंग और बॉलिंग का और डबल पॉइंट दे सकते हैं। वही अगर गेंदबाजी की अगर बात कर ली जाए तो यहाँ पे मुनाफ पटेल को लिया है, आदिल रशीद को लिया है और एफ हक को लिया है। तो तीनों की तीनों बेस्ट बॉलर है दोस्तों और कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बेस्ट बन गई है दोस्तों। ऑफकोर्स मैं कहूँगा कि अगर आप रवि बोपारा को कप्तान करते हैं और रुदरफोर्ड को वाइस कैप्टन करते हैं या फिर उल्टा भी करते हैं तो काफ़ी बढ़िया आपकी टीम बनने वाली है दोस्तों। ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि रवि बोपारा ने पिछले ही मैच में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है दोस्तों और वो अच्छा खेल सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छे कर सकते हैं और रुदरफोर्ड भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं। तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए दोस्तों, पहली टीम को हमने यहाँ पे आपको दिखा दिया है कि अगर आप चाहे तो इस टीम को मैं ज़रूर कहूँगा कि इस टीम को आप ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए यूज कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है और काफ़ी बढ़िया टीम बनी है। तो ज़रूर आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज करके वेस्ट मत कीजिएगा। लेकिन अगर कोई मजबूरी हो या फिर आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ नहीं करना चाहते तो ज़रूर इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल मुझे लग रहा है ये टीम ग्रैंड लीग जिता सकती है। तो चलिए दोस्तों, पहली टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखाने वाला हूँ। दूसरी टीम में मैंने यहाँ पे देख सकते हैं, तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे मैंने यहाँ पे कीपिंग में शुरुआत में ही चेंज कर लिया है।
आर गुरबाज को लिया है, यहाँ पे एम शहजाद को नहीं लिया है। बल्लेबाजी की अगर बात करते तो यहाँ पे यूसुफ पठान को ज़रूर खिला रहे हैं, लेकिन ना उनको बॉलिंग मिल रही है ना बैटिंग मिल रही है, लेकिन हो सकता है अगली मैच में उनको चांस मिल जाए, मौका मिल जाए, तो इसलिए मैंने इस टीम में उनको शामिल कर लिया है। बाकी किसी टीम में मैं शायद उनको नहीं शामिल करूँगा। इयन मॉर्गन को ऑफकोर्स रखा है, परेरा ने भी फिफ्टी लगाई थी पिछले मैच में तो इनको भी रखा है, और रुदरफोर्ड को तो हम हर टीम में रखने वाले। उसके बाद ऑलराउंडर पर चलते तो यहाँ पे मोहम्मद हाफिज़ को मैंने ले लिया है। मोहम्मद हाफिज़ को पिछले मैच में ज़्यादा कुछ चांस नहीं मिले था। रवि बोपारा को ऑफकोर्स हमारी टीम में रखेंगे। उसके बाद मैंने ड्वेन ब्रावो की जगह पे शनाका को लिया है, ये भी काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर है और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। लेकिन गेंदबाजी में अगर देख सकते हैं तो मैंने आदिल रशीद को लिया है। आदिल रशीद को हम शायद नहीं छोड़ेंगे किसी भी मैच में, किसी भी टीम में। मुनाफ पटेल को ऑफकोर्स मैंने इस टीम में नहीं लिया है। उसके बाद डी डार्क्स को लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं। और तीसरे एफ हक को वापस से ले लिया है, तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बनी है दोस्तों। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने बनाया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं आदिल रशीद को। जी हाँ दोस्तों, थोड़ा रिस्की ज़रूर है, लेकिन अगर ये दो विकेट, सिर्फ दो विकेट भी अगर ले लेते हैं और इकोनॉमी भी अच्छी रख देते हैं तो हमें काफ़ी ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं, इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो ए परेरा को बनाया, टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं और अच्छी खासी बैटिंग करते हैं और स्ट्राइक रेट भी उनका अच्छा रहा था। उन्होंने जो बोपारा के साथ मेरे ख्याल से अच्छी खासी पार्टनरशिप बनाई थी, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू कर लेते हैं एक बार फिर से। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पे आर गुरबाज को लिया है कीपिंग में, वही चार बल्लेबाज मैंने एक चेंज किया है यहाँ पे। रुदरफोर्ड को, परेरा को, इयान मॉर्गन को वैसे ही रखा, लेकिन यूसुफ पठान को यहाँ पे शामिल किया है। वही अगर बात करते हैं ऑलराउंडर्स की तो मैंने यहाँ पे रवि बोपारा को रखा है, लेकिन शनाका और मोहम्मद हफीज़ को इस टीम में शामिल किया है। ये भी दोनों अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं और इन पर भी भरोसा किया जा सकता है। वही अगर गेंदबाजी की बात करें तो आदिल रशीद को मैं नहीं छोड़ने वाला, डी डार्स को लिया, एफ हक को लिया है, तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है दोनों दोस्तों। और इस टीम को भी अगर आप चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। पिछली टीम की तरफ मैं नहीं कहूँगा, इसे आप सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। ये टीम आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों। ज़रूर आप पर छोड़ता हूँ मैं, आपको ये ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है या फिर स्मॉल लीग के लिए, तो काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। ज़रूर फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करते हैं तो मैंने इस टीम का कैप्टन आदिल रशीद को बनाया, वाइस कैप्टन परेरा को बनाया, क्योंकि आदिल रशीद काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे। पिछले मैच में मैंने जैसे कि कहा कि एक भी को बाउंड्री नहीं लगी और दो विकेट भी लेके गए थे और अच्छी खासी इकोनॉमी भी रखते हैं, तो उसकी वजह से मैंने इनको कैप्टन किया। फिर से अगर दो विकेट भी इनको मिल जाते हैं तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। और ए परेरा ने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था दोस्तों, और रवि बोपारा के साथ काफ़ी अच्छी उन्होंने पार्टनरशिप लगाई थी, जिससे वो काफ़ी बढ़िया खेल रहे थे। उसके बाद हम अगर बात करते तो इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते और सेव कर लेते और।
तो इस टीम को भी अभी सेव कर लेते हैं और तीसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों तीसरी टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ मैं। जैसे कि आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे मैंने वापस एम शहजाद को ले लिया है, उसके बाद मेरे पास और कोई कीपर नहीं है। बैटिंग पर चलते तो बैटिंग में मैंने यहाँ पर यूसुफ पठान को नहीं, रोनी रासो को भी नहीं लिया है, लेकिन मैंने यहाँ इयान मॉर्गन, परेरा और रुदरफोर्ड तीनों को वापस से रखा है दोस्तों। तीनों की अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। कहीं अगर आप चाहे तो किसी एक को निकाल के राजपक्षा को टीम में ज़रूर ले सकते हैं, ये भी अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं। वही अगर बात करते हैं ऑलराउंडर की, तो इस बार मैंने चार ऑलराउंडरों को साथ में लिया है, ड्वेन ब्रावो, रवि बोपारा है, उसके बाद मेरे पास तीसरे और चौथे है शेफर्ड को लिया है और एस अहमद को इस टीम में मैंने लिया है। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर के पास गेंदबाजी मेरे पास तीन है दोस्तों, वो है मुनाफ पटेल को वापस लिया है, डी लक्षण को लिया है और एफ एफ हक को लिया है। तो इस तरह से ये टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया दोस्तों रुदरफोर्ड को। जी हाँ दोस्तों, रुदरफोर्ड को कैप्टन और इयान मॉर्गन को वाइस कैप्टन हम कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बना सकते हैं। ये भी काफ़ी बढ़िया बैट्समैन है दोस्तों और अच्छी खासी स्ट्राइक रेट से खेलते हैं और जब मारते हैं तो काफ़ी ज़बरदस्त खेलते हैं। तो इसी वजह से अगर आप चाहें तो इनको कैप्टन भी बना सकते हैं और वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। मैं अभी फ़िलहाल रुदरफोर्ड को कैप्टन बनाया है, लेकिन अगर आप चाहें तो शेफर्ड को भी कैप्टन बना सकते हैं। यहाँ पे ये शेफर्ड भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं, इनको भी कैप्टन बना सकते हैं। और रुदरफोर्ड को ऑलरेडी हमने एक जगह पे कैप्टन वाइस कैप्टन बना लिया है, तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। इयान मॉर्गन को कैप्टन और शेफर्ड को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। इस तरह से भी ज़रूर कुछ ऑप्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे कि इयान मॉर्गन को अभी कैप्टन बनाया और शेफर्ड को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, तो इस तरह से भी ज़रूर कर सकते हैं। रुदरफोर्ड को भी आप कहीं ना कहीं और कैप्टन भी बना सकते हैं, तो इस तरह से भी ज़रूर कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास एम शहजाद है, उसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, रुदरफोर्ड, परेरा और इयान मॉर्गन, तीनों को काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं। उसके बाद मेरे पास इस बार चार ऑलराउंडर है, रवि बोपारा, ड्वेन ब्रावो, शेफर्ड और एस अहमद। तो चारों के चारों बेस्ट ऑलराउंडर है, आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं और आपको काम आ सकते हैं, इसीलिए डबल पॉइंट दे सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इस तरह से ये टीम बनाई है। उसके बाद अगर बात करते हैं तो मैंने पास मेरे पास मुनाफ पटेल है, डी लक्षण है और एफ हक है, तो गेंदबाजी में भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। अगर बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो मैंने इयान मॉर्गन को कैप्टन और शेफर्ड को वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों। दोनों की दोनों काफ़ी अच्छे बैटिंग भी कर सकते हैं और मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छी इयान मॉर्गन तो सिर्फ बैटिंग ही अच्छी कर सकते हैं, लेकिन शेफर्ड जो है बैटिंग और बॉलिंग दोनों में काम आ सकते हैं, डबल पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए हम इनको कैप्टन भी बना सकते हैं और वाइस कैप्टन भी ज़रूर बना सकते हैं।
तो इसी वजह से मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। ज़रूर आप इसी तरह से कर सकते हैं या फिर आपको कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो ठीक है दोस्तों, इस टीम को अगर आप चाहें तो मैं ज़रूर कहूँगा इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग में अगर आप जब तक मल्टीपल्स टीम नहीं लगाएंगे तब तक आपके जीतने का चांसेस काफ़ी कम रहते हैं। लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग में मल्टीपल्स टीम लगाते हैं जैसे दो, पाँच, दस, पंद्रह, तो इस तरह से अगर ज़्यादा से ज़्यादा टीमें लगाएंगे तो आपके जीतने के चांसेस भी उतने बढ़ जाते हैं दोस्तों, क्योंकि आप हर टीम एक ही कॉम्बिनेशन के साथ नहीं उतार सकते, आप अलग-अलग कॉम्बिनेशन से उतारते हैं तो एक ना एक टीम अगर ज़रूर लग जाती है तो जिससे हमें काफ़ी मोटी कमाई हो सकती है, जिसकी वजह से मैं आपको हमेशा कहता रहता हूँ कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। तो मैं भी ऑप्शन देता रहता हूँ, तीन टीमों का ऑप्शन देता रहता हूँ ग्रैंड लीग के लिए, तो आप ज़रूर इसमें से आप सोच समझ कर किसको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, किसको स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है, ये आप देख सकते हैं और ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए टीमें लगा सकते हैं। तो इसमें मैं पहली टीम तो ऑफकोर्स आपको ग्रैंड लीग के लिए कहूँगा, लास्ट भी ऑफकोर्स कहूँगा, सेकंड वाली जो टीम है वो आप पर छोड़ता हूँ कि आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है या स्मॉल लीग के लिए। चलिए इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आप इन तीनों टीमों में कुछ भी चेंजेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और साथ ही साथ अगर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी अगर सहमत नहीं है तो वो भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। काफ़ी अच्छी टीमें बन चुकी है, काफ़ी सोच समझ कर बनाई गई है, तो ज़रूर आप इसी तरह से टीमें रख सकते हैं। अगर कोई चेंजेस होते हैं लास्ट टाइम पे तो मैं ज़रूर आपको टेलीग्राम के द्वारा सूचित करने की मतलब बताने की कोशिश करूंगा, जिससे कि आपको पूरे के पूरे ग्यारह प्लेयर आपके प्लेइंग इलेवन में रहे। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया। अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। साथ ही साथ अगर अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।